तो हमने लास्ट एपिसोड में देख लिया था कि yuuichi और कामिशिरो का गैम्बल स्टार्ट हो चुका था, जिसमें कामिशिरो 4 में से 3 राउंड जीत चुका था और लास्टली yuuichi की बारी थी डीलर बनने की। तभी वो 500 मिलियन की बैट प्लेस करता है और वो कामिशिरो से बोलता है कि तू फ्यूचर देख सकता है तो तुझे पता होगा कि मैंने ये 500 मिलियन कैसे प्रिपेयर किए और मैंने तेरे साथ किस तरह की क्रेजी बैटल करने की सोची है। और फिर इसी के साथ हम शुरू करते हैं अपना एपिसोड नंबर 29। अब कामिशिरो सोचता है, एक ऐसा फ्यूचर जो मैं भी नहीं देख सकता, आखिर मैं क्या चीज़ मिस कर रहा हूँ, ये क्या प्लान बना सकता है। ये बिल्कुल सही है कि इसकी टीम पर सिर्फ 10 मिलियन येन ही बचे हैं। क्या ये अपने बाकी के 2 टीममेट्स को सोल्ड आउट करने की सोच रहा है जैसा कि उसने फर्स्ट राउंड में किया था? और फिर वो yuuichi से बोलता है, लेकिन अगर तुम अपने दोनों टीममेट्स को भी बेच दोगे तो उनका सब मिलाकर भी सिर्फ 250 मिलियन येन ही होंगे और ये सिर्फ तुम्हारी बैटिंग की हाफ प्राइस है, तो तुम बाकी के बचे हुए 250 मिलियन येन कैसे लेके आओगे? बट तभी वहाँ पर आवाज़ आती है, वो बाकी के बचे पैसे मैं दूंगा, और वो होता है अपना काइडो, जिसने yuuichi के साथ टीम अप कर लिया था। कामिशिरो मन में सोचता है, ये यहाँ पर क्या चल रहा है। खैर मुझे पता ही था कि ये दोनों साथ मिलकर काम कर रहे हैं, जिस वजह से इसने शिनोमिया की मदद की, बट इसने इसकी टीम को 250 मिलियन येन क्यों दिए? आखिर ये इसकी इतनी बड़ी मदद क्यों कर रहा है? बट तभी काइडो उससे बोलता है, लगता है तुम्हें काफ़ी आश्चर्य हो रहा है कि आखिर मैंने क्यों इसे इतनी ज़्यादा अमाउंट उधार दी। इस चीज़ के लिए मेरे पास 2 रीजंस हैं। पहला तो ये, अभी मेरे पास जितने पैसे हैं उस वजह से मेरे लिए 250 मिलियन येन ज़्यादा नहीं है। और तुम ज़रा उस बोर्ड को दोबारा से देखो जिसमें काइडो की टोटल अमाउंट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और मिशिमा की अमाउंट ज़ीरो हो गई थी। फिर वो उसे एक्सप्लेन करता है, जब तुम लोग यहाँ पर अपना ओल्ड मेट गेम खेल रहे थे तब मैं और मिशिमा अपना एक छोटा सा गैम्बल कर रहे थे जिसमें मेरी कंप्लीट विक्ट्री हुई, और अगर मैं स्पेसिफिकली बोलूँ तो वो मेरी डॉटर थी जो कि हमारे लिए जीती। और जो दूसरा रीज़न है जिस वजह से मैंने इसको इतना बड़ा अमाउंट उधार दिया, वो इसलिए क्योंकि मैंने इसे इस बात पर एग्री कराया कि इस बैटल के बाद ये मुझे इतना ही पैसा वापस देगा। और अगर मैं दूसरे शब्दों में बताऊं तो मैंने भी इस गेम पर बैट लगाई है कि काटागिरी ये बैटल जीतेगा। जिस पर कामिशिरो सोचता है, ये क्या बोल रहा है, काटागिरी इस गेम को जीतेगा? बट ऐसी चीज़ तो हो ही नहीं सकती। नहीं नहीं, एक पॉसिबिलिटी है जिससे ये हो सकता है, और वो सिर्फ तभी हो सकती है जब कोकोरोगी युटोरी रियलिटी में मेरे माइंड कंट्रोल में नहीं हो और जो अभी 3 गेम्स हुए वो सिर्फ एक दिखावा हो। लेकिन ये सब 100% इम्पॉसिबल है। जस्ट तुम उसका चेहरा देखो, इसे पक्का इनके इस एग्रीमेंट के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा। तो आखिर इन लोगों का रियल गेम क्या है? और तभी शियो सुकीनो से पूछती है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्यों तुमने हमसे ये बोला कि yuuichi को अंडर एस्टिमेट मत करना। हाँ, देखने से लगता है कि अभी उसने हार नहीं मानी है, बट इस एक्शन का अभी क्या मतलब था?
बट तभी टोजो बोलता है, ये एक लक हो सकता है। किसी भी गैम्बल को प्राइमरीली जीतने के लिए दो तरीके हो सकते हैं। पहला तो ये कि तुम उसे फेयर एंड स्क्वायर जीतो और दूसरा ये कि तुम अपने अपोनेंट को हारने पर मजबूर कर दो। जब तुम्हारा अपोनेंट गिव अप करने लगता है और तुम उसके सामने अपने आप को बड़ा दिखाते हो, तब तुम उसे इतना प्रेशराइज कर देते हो कि वो ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि अब उस पर जीतने का कोई और चारा ही नहीं है। और तभी उसने ये 500 मिलियन येन प्रिपेयर किए, जो कि कामिशिरो की टोटल मनी से 359 मिलियन येन ज़्यादा है। और तभी सुकिनो बोलती है, लेकिन तुम ओल्ड मैट जैसे गेम में कभी भी गिव अप नहीं कर सकते हो, है ना? जिस पर टोजो बोलता है, और इसी वजह से अगर अब काटागिरी ये सजेस्ट करता है कि वो अब नहीं खेलना चाहता तो ये प्रूफ हो जाएगा कि वो 500 मिलियन का एक ब्लफ था और उसके पास जीतने के लिए कोई भी प्लान्स नहीं है। और तभी yuuichi कामिशिरो से बोलता है, कामिशिरो सान, मेरे पास एक सजेशन है, इस लास्ट बैटल के लिए क्या तुम स्टेप डाउन करना चाहते हो? और अगर मैं तुमसे हॉनेस्टली बोलूँ तो मुझे उस एक्स्ट्रा मनी की कोई ज़रूरत भी नहीं है। मुझे सिर्फ इतने पैसे चाहिए जिससे कि मैं अपनी टीम के सारे मेंबर्स को इस शिप से सेफली उतार पाऊँ। सो मेरे लिए सिर्फ 150 मिलियन येन ही काफ़ी होंगे। अगर तुम मुझे सिर्फ इतने ही पैसे दे देते हो तो मुझे ये बैटल अभी इसी वक्त एंड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और अगर मैं तुमसे स्ट्रेट फॉरवर्डली बोलूँ तो नेक्स्ट राउंड मैं खेलना ही नहीं चाहता। और तभी शियो बोलती है, ये नहीं खेलना चाहता? अगर ये सच में एक ब्लफ होता तो फिर इसे ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखना चाहिए था कि वो जीत सकता है। और कामिशिरो yuuichi से बोलता है, तू काफ़ी बचकानी बातें कर रहा है बच्चे, तूने ही तो अभी वो 500 मिलियन की बेट लगाई थी क्योंकि तू काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट था कि तू जीत सकता है, लेकिन अब बोल रहा है कि तू नेक्स्ट गेम नहीं खेलना चाहता। जिस पर yuuichi बोलता है, वो इसलिए क्योंकि मैं सच में गैम्बलिंग में काफ़ी बुरा हूँ। मैं ये पागलपन वाली गेम कभी भी इंजॉय नहीं करता हूँ जहाँ पर तुम इतने बड़े अमाउंट की बेट सिर्फ अपने लक पर लगाओ। मैं ऐसी चीज़ों से काफ़ी नफरत करता हूँ और इसी वजह से मैं ये नेक्स्ट गेम सच में नहीं खेलना चाहता क्योंकि वो नेक्स्ट गेम कम्प्लीटली लक पर डिपेंड करेगा। जिस पर कामिशिरो बोलता है, completely up to luck, but ये तो शुरुआत से ही इसी पर डिपेंड करता है। और मन में सोचता है, सिर्फ तेरे लिए बट मेरे लिए नहीं। और yuuichi उससे बोलता है, तुम ये समझ जाओगे अगर तुम ये बैटल खुद से लड़ोगे तो। और फिर कामिशिरो काइडो से पूछता है, तो काइडो कुन, तुम्हें क्यों लगता है कि katagiri कुन ये नेक्स्ट बैटल जीत जाएगा? जिस पर वो उसे बताता है, वो इसलिए क्योंकि मेरी बच्ची ने मुझसे ये बोला है कि जो ये नेक्स्ट गेम जीतेगा वो होगा काटागिरी, और तुम्हें मुझ पर यकीन करने की ज़रूरत नहीं है, बट वो साटोने है जो कि कभी भी एक भी गैम्बल में नहीं आ रही है, तो इसी वजह से मैं सिर्फ एक विनिंग हॉर्स पर बैट लगा रहा हूँ। और कामिशिरो बोलता है, क्या वो सच में कभी भी कोई गैम्बल नहीं आ रही है? ये तो काफ़ी खतरनाक है। और फिर वो मन में सोचता है, बेसिकली इन दोनों के ही पास ये सोचने का कोई भी कंक्रीट रीज़न नहीं है कि वो ये नेक्स्ट बैटल जीत जाएंगे, इन अदर वर्ड्स, इन लोगों ने अभी तक ये नोटिस नहीं किया कि मैं कैसे यूटोरी को कंट्रोल करके ये राउंड जीत रहा हूँ। और फिर वो लोगों से बोलता है, हो सकता है कि ये हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहे कि हम इस 500 मिलियन की बैटल को अवॉइड करें, लेकिन फिर भी चलो ये गेम खेलते हैं क्योंकि मैं ये फ्यूचर देख सकता हूँ जहाँ पर मैं ही इस बैटल को जीतूंगा। और तभी अपना yuuichi बोलता है, अच्छा तो ऐसा क्या, मैं सच में तुमसे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ, तो अब तुम्हारे पास कोई और चॉइस नहीं है, तो अब हम इस बैटल को खेलते हैं and betting 500 million for one round, the crazy game of old maid. और फिर इसके बाद yuuichi वो कार्ड्स को सफल करके सारे लोगों को बांट देता है और तभी अपना फाइनल राउंड स्टार्ट हो जाता है। और तभी सीओ बोलती है, आखिरकार लास्ट गेम स्टार्ट हो ही गया और हमें yuuichi के थॉट्स अभी तक नहीं पता। तो सुकीनो सान, आखिर तुम्हारा क्या ट्रू मोटिव था इस बात के पीछे कि हम लोग yuuichi को अंडर एस्टिमेट ना करें? जिस पर सुकीनो बोलती है, who knows, मैं अभी इस गेम के दौरान इधर उधर बहुत सारे काम कर रही थी जिस वजह से मुझे इस गेम की करंट सिचुएशन के बारे में कुछ भी नहीं पता। बट जो चीज़ मैं तुम लोगों से बोलना चाहती हूँ वो ये है कि मैं जो इसे अब तक हर गेम के दौरान गौर से देख रही हूँ, इस वजह से मैं ये इमेजिन ही नहीं कर पा रही कि वो इतनी आसानी से हार जाएगा विदाउट ट्राइंग एनीथिंग। क्या यही चीज़ तुम भी नहीं सोचती हो? जिस पर शियो भी बोलती है, हाँ तुम बिल्कुल सही बोल रही हो। और इसी के साथ अपना फाइनल राउंड चल रहा था और कामिशिरो के पास ही सबसे पहली बार में जोकर लगा था। वो सोचता है, अगर जोकर स्टार्टिंग में ही कोकोरोई के हाथों में लगा होता तो मैं ऑलरेडी जीत जाता, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसी चीज़ें अभी तक चल रही थी वैसी ही चलती रहीं तो katagiri वो जोकर बहुत ही जल्द शिंजी के हाथों से ले लेगा। लेकिन उसने वो जोकर उसके हाथों से अभी तक नहीं लिया था। लेकिन कामिशिरो अपने होप्स नहीं खोता। वो सोचता है ये बस लकी है, बट थोड़े टाइम में ये वो जोकर उसके हाथों से ले ही लेगा। लेकिन yuuichi किसी भी चांस में वो जोकर नहीं निकाल रहा था और कामिशिरो ये देखकर काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाता है। वो सोचता है इसका लक अचानक से इतना ज़्यादा कैसे बढ़ गया, और कहीं ऐसा तो नहीं उसने मुझसे बोला था कि ये लास्ट राउंड कम्प्लीटली लक पर डिपेंड करेगा, because इस राउंड के लिए उसने ये प्लान किया है कि वो अपना पूरा कंसंट्रेशन लगाकर उस जोकर को निकालने से अवॉइड करेगा। हाँ, ये बात सेंस बना रही है उसके ये बोलने पर कि ये राउंड टोटली लक पर डिपेंड करेगा। बट शिंजी हमेशा अपना पोकर फेस बनाए रखता है, लेकिन जैसे जैसे कार्ड्स कम होते जा रहे हैं उसका गुड लक हमेशा साथ नहीं देगा। और फिर लास्ट में शिंजी के पास सिर्फ 4 कार्ड्स बचे थे और उसने अभी तक जोकर को पुल आउट नहीं किया था। कामिशिरो काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आकर सोचता है अब ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होगा अगर उसने नेक्स्ट चांस में भी जोकर नहीं लिया तो। और इसी के साथ yuuichi की लास्ट चांस आ जाती है। वो टोटल 50-50% चांस पर होता है। कामिशिरो सिर्फ मन में यही सोच रहा था, प्लीज़ वो जोकर को निकाल ले, हाँ ये वही कार्ड है, जल्दी से उसे निकाल ले, जस्ट टेक it already. लेकिन yuuichi एक एक करके उन दोनों कार्ड्स पर हाथ रख रहा था, जिससे कामिशिरो और ज़्यादा परेशान हो रहा था। और एट लास्ट वो कार्ड ले लेता है जो कि होता है जोकर का।
और यहीं पर कामिशिरो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। वो सोचता है अब तो मैं ये बैटल जीत ही चुका हूँ। अब बस प्लान के मुताबिक कोकोरोई को वो जोकर का कार्ड yuuichi से लेना था और एंडिंग तक वो कार्ड होल्ड करना था जिससे कि वो कामिशिरो को जिता पाए। गेम आगे बढ़ता जाता है और कोकोरोगी yuuichi से वो कार्ड्स ले रही होती है, लेकिन yuuichi भी यहाँ पर गेम खेल जाता है और वो कार्ड्स को थोड़ा सा स्लाइड कर देता है, जिस वजह से कोकोरोई के हाथों में जोकर नहीं लगता। और तभी कामिशिरो उससे बोलता है तो अब कोकोरोगी सान मेरी चांस है वो कार्ड ड्रॉ करने की। लेकिन तभी कोकोरोगी उससे बोलती है लेकिन मेरा गेम तो फिनिश हो चुका है क्योंकि मेरे पेयर बन गए हैं। और ये पहली बार था जब कोकोरोगी का गेम फिनिश हुआ था और इस वजह से कामिशिरो की चांस स्किप हो जाती है। और फिर शिंजी कामिशिरो से वो कार्ड लेता है और फिर उसके बाद वो भी काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है। और फिर कामिशिरो के पूछने पर वो बताता है कि मेरे लिए भी ये गेम अब फिनिश हो चुका है। और इसी के साथ अब सिर्फ कामिशिरो और yuuichi उस गेम में बचे थे। और फिर तभी yuuichi कामिशिरो से बोलता है जिस टाइम मैंने जोकर ड्रॉ किया था तभी मुझे पता चल गया था कि सिर्फ यही एक तरीका है जिससे मैं ये गेम जीत पाऊंगा, क्योंकि अगर उसके एक्सप्रेशंस कम्प्लीटली रीड हो रहे हैं तो जोकर उसके हाथों से कभी भी नहीं लिया जाएगा। और इसी वजह से मुझे तुम्हारे साथ ही 1v1 करना था, बट क्योंकि मैं गैम्बलिंग में काफ़ी ज़्यादा बुरा हूँ और इस ट्रेमेंडस बैटल में जहाँ पर हमारी सारी मनी लाइन पर लगी है, मैं इस जगह पर बिल्कुल भी कॉन्फिडेंट नहीं हूँ कि मैं अब अपना बिल्कुल सीधा साधा फेस और रख पाऊंगा। तो अब जो क्रेजी बैटल मैंने तुम्हारे साथ करने की सोची थी, इस वजह से काइडो-सान प्लीज़ तुम इन दोनों कार्ड्स को सफल करो जिससे कि मैं ये कार्ड्स नहीं देख पाऊँ। और जिसके बाद काइडो वो कार्ड सफल करके उसे वापस दे देता है। Thank you so much, मैं सच में इतना पागलपन भरा काम कभी नहीं करना चाहता था। और फिर वो दोनों कार्ड्स को टेबल पर रख देता है। तो ये लो, अब जबकि मैं भी इन दोनों कार्ड्स में नहीं जानता कि जोकर कौन सा है, so now make your choice Kamishiro Saika. ये 500 मिलियन जीतने का 50% चांस है। अगर तुम्हारी गॉड साइज सच में रियल है तो तुम जोकर को इजीली अवॉइड कर पाओगे, है ना? और तभी सीओ शॉक होकर बोलती है तो क्या यही इसका रियल गोल था? और टोजो बोलता है अच्छा तो इसका यही मतलब था ये बोलने से कि ये लास्ट बैटल प्योरली लक पर डिपेंड होगी, और अब ये सच में वैसा ही गेम बन गया है। अगर इसकी ट्रिक सच में परफेक्टली शील्ड है तो कामिशिरो अब और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग will के साथ इस 500 मिलियन की गैम्बल नहीं लड़ पाएगा, जहाँ पर ये भी कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। बट तभी कामिशिरो भी एग्रेशन के साथ बोलता है तुझे लगता है तू जीत गया है you fool, अब मुझे सिर्फ अपनी ट्रू गॉड साई को यूज़ करना है। और तभी शियो बोलती है true god Sai don't tell me कि इसके पास अभी भी कुछ ट्रिक बची है, और शायद ये भी हो सकता है कि इसका ये कॉन्फिडेंस सिर्फ एक ब्लफ है।
पर तभी टोजो बोलता है, नहीं, तुम उस फेस को क्लोजली देखो। जिस पर शियो बोलती है, क्यों? बट मुझे तो उसके चेहरे को देखकर कुछ भी नहीं पता चल रहा। जिस पर टोजो बोलता है, वो चेहरा नहीं, तुम कोकोरोगी यूटोरी के एक्सप्रेशंस को देखो। और यूटोरी रियल में हंस रही थी और जो ये इंडिकेट कर रहा था कि वो जानती है कि आखिर उन दोनों कार्ड्स में से जोकर का कार्ड कौन सा है। और शियो बोलती है, तो क्या इसका मतलब ये है कि गॉड्स आई अभी भी जिंदा है? बट कामिशिरो ने अभी तक कोकोरोगी के फेशियल एक्सप्रेशंस को नोटिस नहीं किया था और वो काफ़ी ज़्यादा परेशान था। वो मन में बस यही सोच रहा था कि आखिर उसे क्या करना चाहिए, आखिर ये इंसान क्या सोच रहा है, मुझे ये बिलीव नहीं हो रहा है कि ये सच में 500 मिलियन को सिर्फ लक पर छोड़ रहा है। ये तो सच में पागल है। अगर मैं अब इस वक्त हारता हूँ और वो 500 मिलियन येंस को खो देता हूँ तो मेरा करंट सम कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगा, और उससे भी ज़्यादा अगर मैं ये 500 मिलियन को नहीं चुका पाऊँगा तो मुझे अपने आप को भी बेचना पड़ सकता है। मैं अभी अपनी इतनी सिंपल साइड को लोगों के सामने नहीं दिखा सकता। लेकिन तभी yuuichi बोलता है, कामिशिरो-सान, क्या तुम अभी ये सोच रहे हो कि अगर तुम इस गेम को हारे तो सिर्फ अपनी प्राइड और मनी को ही खो दोगे? बट तुम सिर्फ यही नहीं खोगे, तुम अपने उस प्यारे से टाइटल को भी खो दोगे जो कि है founder of your religious sect, क्योंकि तुम्हारी सच्चाई है जो कि अभी होने वाला है। तुम जानते हो ना, क्योंकि तुमने अभी कुछ देर पहले ही बोला था कि तुम अब अपनी ट्रू गॉड्स आई को यूज़ करोगे। अगर तुमने अभी भी उस जोकर वाले कार्ड को ड्रॉ किया उस गॉड्स आई को यूज़ करने के बावजूद भी, तो उसका मतलब यही होगा कि कामिशिरो साइका की पावर सिर्फ एक झूठ है और जो भी चीज़ें तुमने उससे अब तक पाई है तुम वो सारी चीज़ें खो दोगे। और उसके बाद कामिशिरो हकलाते हुए बोलता है, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। लेकिन तभी शिंजी उसको काफ़ी खतरनाक तरीके से देख रहा था और जो कि कामिशिरो ने पहली बार ही नोटिस किया था, वो उससे बोलता है, शिंजी कुन, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? बट शिंजी तभी अपने होश में आकर उससे बोलता है, नहीं नहीं, कुछ भी नहीं कामिशिरो सामा, मुझे आपकी पावर्स पर पूरी तरीके से बिलीव है। और तभी कामिशिरो टेंशन में आकर ये सोचता है, ये तो काफ़ी बुरा हुआ, मैं ये सब कुछ ऐसे ही नहीं खो सकता हूँ। फॉर मी, जो कि सिर्फ एक अनपॉपुलर मैजिशियन था, तुम लोग सोच भी नहीं सकते हो कि मैंने कितना हार्ड ट्राई किया था अपने इस करंट सोशल स्टेटस को पाने के लिए। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अब हार नहीं सकता। अब ये टाइम बिलीव करने का है, क्योंकि विश्वास पहाड़ भी हिला सकता है। अब इस इतनी एक्सट्रीमली लिमिटेड सिचुएशन में अगर मैं अपनी पूरी जान लगाकर फोकस करूंगा तो हो सकता है कि मेरी पावर अवेक हो जाए और इस मोमेंट पर मुझे इस कार्ड के आर पार देखने की शक्ति दे। और फिर वो अपनी आंखें फाड़ फाड़ कर उन कार्ड्स को देखने लगता है, लेकिन दूसरे ही पल वो निराश होकर सोचता है, ओ शिट, मैं कुछ भी नहीं देख पा रहा हूँ। और तभी उसका मजाक उड़ाते हुए yuuichi बोलता है, ओ व्हाट्स रॉन्ग, क्या तुम अभी तक नहीं देख पाए?
जिस पर कामिशिरो गुस्से में बोलता है, अपना मुंह बंद रख। फिजिकल ऑब्जेक्ट्स के आर पार देखने में किसी के दिल के अंदर देखने से ज़्यादा वक्त लगता है। और वो मन में सोचता है, क्या मुझे ये सिचुएशन सिर्फ अपने लक पर छोड़ देनी चाहिए? नहीं, अगर मेरे पास थोड़ा भी लक होता तो मेरी लाइफ ट्रिकरी के साथ नहीं भरी होती जैसी कि अब है। और तभी वो कुछ नोटिस करता है। वो सोचता है, ये क्या चीज़ है? इस राइट कार्ड के साइड पर एक छोटा सा डेंट है, ये आखिर क्या है? क्या ये शुरुआत से ही यहाँ पर था? बट ये काफ़ी मुश्किल है कि इस तरीके का निशान नेचुरली बन जाए। मुझे थोड़ा गहराई से सोचना होगा। हो सकता है ये मेरे जीतने की एक छोटी सी उम्मीद हो जो कि मैं अभी तक सोच रहा था। बट वो काफ़ी सोचता है लेकिन ये फिगर आउट नहीं कर पाता है कि आखिर उसका क्या मतलब हो सकता है। अगर ये सच में किसी के द्वारा पर्पसफुली बनाया गया है तो ज़रूर किसी ना किसी को तो इसका आंसर पता होगा, कोई ना कोई तो ये ज़रूर जानता होगा। कोकोरोगी यूटोरी, क्या तुम इस मार्क का मतलब जानती हो? और तभी कोकोरोगी अपने लिप्स को स्क्वीज़ कर लेती है और कामिशिरो को ये ध्यान आता है कि ये वही साइन है जो कि हमने गेम के ड्यूरिंग यूज़ करने का प्लान किया था। कोकोरोगी इस मार्क के बारे में जानती है, इसे ये पक्का पता होगा कि इनमें से जोकर कौन सा कार्ड है और मैंने अपनी लास्ट लाइट ऑफ होप को ढूंढ लिया है। तो प्लीज़ अब मुझे बताओ कि मुझे इन दोनों कार्ड्स में से किसे उठाना चाहिए। क्या वो ये कार्ड है? नहीं नहीं, ये नहीं है। और फिर जब वो दूसरे कार्ड पर हाथ रखता है तब कोकोरोगी अपने लिप्स दोबारा स्क्वीज़ कर लेती है और कामिशिरो ये समझ जाता है कि ये वही कार्ड है जो कि जोकर का है। और वो तेज़ी से हंस के बोलता है, मैं ये देख सकता हूँ, मैं ये देख सकता हूँ लड़के। और तभी शियो बोलती है, क्या ये हो सकता है कि वो ट्रू गॉड साई वाली बात सिर्फ एक ब्लफ था? उसे तो यूटोरी के फेशियल एक्सप्रेशंस के बारे में भी नहीं पता। जिस पर टोजो बोलता है, देखने से ऐसा लगता है कि अब उसने ये नोटिस कर लिया है और उसी वजह से ये गॉड साई दोबारा से जिंदा हो गई है। कामिशिरो अब ये जानता है कि उन दोनों कार्ड्स में से जोकर कौन सा है और इसी वजह से कोकोरोगी का माइंड कंट्रोल बिल्कुल परफेक्ट है और इसी वजह से इस टाइम सच में कामिशिरो साइका ये गेम जीत चुका है। और फिर कामिशिरो yuuichi से बोलता है, I am sorry Katagiri kun, मैंने ये देख लिया है, मेरी गॉड साई बिल्कुल रियल है। इन दी एंड तुम्हारी इस फाइनल स्ट्रगल में भी तुम्हें कोई भी फ्रूटफुल रिजल्ट नहीं मिला। लेकिन yuuichi उससे बोलता है, ये तुम किस तरीके का ब्लफ मार रहे हो? जिस पर कामिशिरो हंसते हुए बोलता है, ब्लफ? मैं तुम्हारी इस मेंटेलिटी के बारे में काफ़ी अच्छे से जानता हूँ कि तुम अभी ऐसा सोचना चाहते हो कि ये सब सिर्फ एक ब्लफ हो। अभी तुम्हारा हार्ट रीड करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो चुका है। गॉड साई एग्जिस्ट नहीं कर सकती। ये आदमी सारी बातों के बारे में सिर्फ झूठ बोल रहा है। ये बैटल तो सिर्फ लक की ही होनी चाहिए थी, लेकिन क्या हो अगर ये सच बोल रहा है तो? अगर ये सच बोल रहा है तो मैं पक्का हार जाऊंगा।
और अगर मैं अब हारा तो मैं सारी चीज़ें हार जाऊंगा, मेरे सारे दोस्त सोल्ड आउट हो जाएंगे और मैं नर्क में गिर जाऊंगा। लेकिन तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, जैसे ही मैं जीत जाऊंगा मैं तुम सब लोगों पर दया करके सबको बचा लूंगा। और मन में सोचता है, सिर्फ तुझे छोड़कर katagiri yuuichi. और जैसे ही वो उस कार्ड को उठाने जा रहा था, बट तभी yuuichi उसका हाथ पकड़कर बोलता है, क्या तू पक्का श्योर है कि तू वही कार्ड उठाना चाहता है? तू सोचने के लिए और टाइम ले सकता है, तुझे पता है ना। और कामिशिरो अपना हाथ हटाते हुए सोचता है, ये सब क्या करने की कोशिश कर रहा है। हाँ अच्छा, इसे ये पता होगा कि इन दोनों कार्ड्स में से जोकर कौन सा है, और इसने मुझे अभी इतनी जल्दबाजी में इसलिए रोका क्योंकि अभी मैं नॉन जोकर वाला कार्ड फ्लिप करने वाला था। मैं अभी कोई और रीज़न नहीं सोच पा रहा हूँ कि इसने मुझे फोर्सफुली क्यों स्टॉप किया। ये कितना बड़ा बेवकूफ़ इंसान है। अब मैं फुली कन्विंस्ड हो गया हूँ कि यही वो कार्ड है जो कि करेक्ट है। और फिर वो उससे बोलता है, तुम बिल्कुल सही हो, क्या ये कार्ड सच में सही कार्ड है? क्या तू ये सोच रहा था कि मैं तुझसे कुछ ऐसा बोलूँगा? You fool, मैंने तुझसे ये पहले ही बोल दिया था कि मैं अपनी गॉड्स आई को यूज़ करके ये पता लगा सकता हूँ कि इनमें से कौन सा जोकर वाला कार्ड है। तो सुन, ये वाला कार्ड जोकर नहीं है, ये वाला कार्ड जोकर है। तू मुझे कंफ्यूज करने का कुछ भी ट्राई कर, बट सच्चाई चेंज नहीं होगी katagiri yuuichi. तूने अब तक काफ़ी सारे लोगों को डिसीव किया होगा और तभी तू ये सोच रहा था कि तू मुझे भी डिसीव कर देगा। मुझे डिसीव करना बिल्कुल इम्पॉसिबल है क्योंकि मैं भगवान के द्वारा चुना गया हूँ और मुझे ये गिफ्ट दिया गया है जो कि है गॉड्स आई। तू काफ़ी खुशनसीब है कि तू मुझसे आज इस जगह पर मिल पाया। और वो मन में सोचता है, ये कितनी अच्छी फीलिंग है कि तुम ऊपर से किसी इंसान को लेक्चर दो और ये सब तुझे कैसा लग रहा है कोकुरोगी। ये वो मोमेंट है जब मैं काटागिरी को मार दूंगा। वो उससे बोलता है, क्योंकि तू उस इंसान से मिला जिससे तू कभी भी नहीं जीत सकता, तो अब इसी वक्त से तेरी धोखे से भरी ज़िंदगी का एंड होता है। तो अब मर जाके katagiri yuuichi. लेकिन जैसे ही वो कार्ड को फ्लिप करता है उसकी पूरी तरीके से फटके हाथ में आ जाती है, क्योंकि वो कार्ड जोकर का था। वो अपनी आंखों को बार बार रब करके देखता है, लेकिन वो तो सच्चाई थी कि उसने जोकर का कार्ड उठाया था। फिर वो होश में आकर काटागिरी से पूछता है, काटागिरी रुको, ये सब कैसे हुआ? और वो मन में सोचता है, नहीं नहीं, ये वो इंसान नहीं होना चाहिए जिससे मुझे अब क्वेश्चन करना है। मुझे तो अब उस लड़की से क्वेश्चन करना चाहिए जिसने मुझे ये बताया था कि ये करेक्ट कार्ड है। और फिर वो कोकोरोई की कॉलर पकड़कर उससे बोलता है, आखिर क्यों, आखिर क्यों Kokorogi Yutori, at the end of the end तूने मुझसे झूठ क्यों बोला? Don't tell me कि तुझे ये शुरुआत से ही पता था कि एंडिंग में चीज़ें ऐसे ही टर्न आउट होंगी और तू इस पूरे टाइम सिर्फ एक्टिंग कर रही थी। ये कितनी रियलिस्टिक एक्टिंग थी, तू तो सच में काफ़ी अनबिलीवेबल औरत है। यहाँ पर सबसे खतरनाक चीज़ katagiri की क्लेवरनेस नहीं है, बट तेरा वो खतरनाक टैलेंट है जो कि दूसरों को काफ़ी आसानी से धोखा दे सकता है, वो भी विदाउट एनी रेजिस्टेंस। तू एक धोखेबाज है। बट तभी कोकोरोगी रोते हुए बोलती है, नहीं नहीं, मैंने तुम्हें धोखा नहीं दिया है कामिशिरो सामा, मैं तो बिल्कुल शुरुआत से ही तुम्हारी मदद कर रही थी और मैंने इस टाइम भी तुम्हारी मदद की जिससे कि तुम जोकर को ड्रॉ नहीं कर पाओ। और एडमिन्स भी यही बोलते हैं, तो सच में यही हुआ था और रियलिटी में भी वो कम्प्लीटली कामिशिरो के माइंड कंट्रोल में थी। और ये सब देखने के बाद yuuichi वहाँ से उठ जाता है और बोलता है, ओए क्या तू ये बता सकता है कि मैं अभी क्या सोच रहा हूँ, you swindling bastard? और शायद मुझे ये कहना चाहिए you formal magician bastard. तू अभी ये सोच रहा होगा कि मुझे तेरे पास्ट के बारे में कैसे पता है, है ना? और मुझे कोई बुक रीड करने के लिए गॉड साइज जैसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है। जिस पर कामिशिरो बोलता है, आखिर तूने क्या किया था? जिस पर yuuichi बोलता है, मैं तुझे सब कुछ शुरुआत से एक्सप्लेन करने के लिए तैयार हूँ, जिसे अभी तक कुछ भी नहीं पता कि क्या हो रहा है, लेकिन तुझे नहीं लगता कि अभी तुझे कुछ करना चाहिए? और फिर वो कामिशिरो के पूछने पर बताता है कि अब तू अपने हार को एक्सेप्ट कर कामिशिरो साइका, तू ये बैटल हार चुका है। जिस पर कामिशिरो काफ़ी भड़कते हुए बोलता है, तू मेरे साथ मजाक मत कर, मैंने सिर्फ जोकर को पुल किया है और अभी तेरी चांस बाकी है, हम अभी भी इस राउंड को ड्रॉ कर सकते हैं। जिस पर yuuichi बोलता है, नहीं अब ये ख़त्म हो चुका है, because कोकोरोगी ने अभी ये कन्फेस किया कि वो इस गेम में तेरे साथ कोऑपरेट करके तुम्हारी चीटिंग में साथ दे रही थी। ये सच है ना कोकोरोगी? तुम कामिशिरो सामा की हेल्प कर रही थी जिससे वो गेम जीत पाए, है ना कोकोरोगी? और तभी कामिशिरो को अपनी गलती का एहसास होता है क्योंकि उसने कोकोरोगी से गुस्से में वो क्वेश्चन पूछा था, जिस वजह से yuuichi को ये पता चल पाया। और तभी yuuichi वो एग्रीमेंट उस टेबल पर रखकर बोलता है, तूने इस एग्रीमेंट पर साइन किया है और इसमें ये साफ साफ लिखा है अगर तुम गेम के दौरान चीटिंग करते हुए पकड़े जाते हो तभी वो गेम एंड हो जाएगा और जो दूसरी टीम है वो जीत जाएगी। तो इसी वजह से ये मेरी जीत हुई, ये सही है, है ना मनाबू? जिस पर मनाबू भी एग्री करता है। जिसके बाद कामिशिरो कुछ सफाई देने की कोशिश करता है, बट तभी yuuichi उससे बोलता है, ओए ओए, क्या तुम सच में रूल्स को ब्रेक करने की कोशिश करना चाहते हो? खैर मुझे उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर तुम ऐसा करते हो तो तुम्हें मुझे 500 मिलियन नहीं देने होंगे, बट तुम्हें पूरे 1 बिलियन येन देने होंगे फॉर ब्रेकिंग the rules. और कामिशिरो सोचता है, आखिर इस इंसान के साथ क्या हो गया है, ये तो ऐसा लग रहा है कि ये एक डेप्ट कलेक्टर हो।
बट रियली 1 बिलियन, मजाक करना बंद कर। और इसने सच में वो 1 बिलियन येन मुझसे ले लिए तो मैं काफ़ी बड़े डेप्ट में आ जाऊंगा। और इससे भी ज़्यादा मेरी प्राइड ये अलाउड नहीं कर रही है कि मैं अभी अपनी हार इतनी आसानी से मान जाऊं। क्या कोई तरीका है कि अभी मैं अपनी सिचुएशन से बाहर आ पाऊं? शिट यार, आखिर क्यों मनाबू यहाँ पर है? मैं अभी कोई फोर्सफुल तरीके का यूज़ भी नहीं कर सकता हूँ। शायद ये हो सकता है कि ये सारे इवेंट्स का टर्नआउट भी इसी की कैलकुलेशंस के अकॉर्डिंग हो और तभी उसने इन लोगों को कॉल करके यहाँ पर ऑलरेडी बुला लिया हो। और अगर रियल में ऐसा है तो मेरे पास अब कोई भी ऐसा तरीका नहीं है। बट तभी शिंजी उसके कंधे पर हाथ रखकर बोलता है, कामिशिरो सामा, अगर ये सिर्फ 500 मिलियन है तो ये काफ़ी छोटा है और हमारे पास फिर भी कोई चांस रहेगी। और फिर उसकी बात मानने के बाद कामिशिरो अपनी लॉस को एक्सेप्ट कर लेता है और उसी के बाद उसकी टीम का अपडेटेड बैलेंस हो जाता है -141 मिलियन येन और yuuichi की टीम के हो जाते हैं पूरे 510 मिलियन येन। लेकिन ये बात सीईओ बिल्कुल भी समझ नहीं पा रही थी। वो बोलती है, yuuichi जीत गया, बट कैसे? तुमने ही तो बोला था कि वो हार जाएगा अगर यूटोरी उसे धोखा दे रही होगी तो। लेकिन तभी कामिशिरो yuuichi से पूछता है, तो तुमने ये सब कैसे किया? वो लगातार तुम्हारी तीनों हार और उस कार्ड पर वो मार्क, इन सब में से कितनी चीज़ें तुम्हारे प्लान्स के अकॉर्डिंग थी और तुमने मुझे लास्ट में जोकर निकालने पर कैसे मजबूर किया? बट इस पर अपना yuuichi बोलता है, क्या तुम माइंड कंट्रोल के बारे में जानते हो? खैर ऑफ कोर्स तुम्हें उसके बारे में तो अच्छे से पता ही होगा, है ना, क्योंकि तुमने वो चीज़ काफ़ी अच्छे से यूज़ की थी। तो तुमने वो चीज़ कैसे यूज़ की थी? खैर चलो छोड़ो, अब मैं ही तुम्हें तुम्हारे लिए इसको और ज़्यादा सिंपल तरीके से बताता हूँ। सबसे पहले तो तुम उस इंसान को एक मिरेकुलस सिचुएशन दिखाओ जो कि मेंटली कॉर्नर हो चुका है, जिससे कि तुम उसका भरोसा जीत पाओ। और नेक्स्टली तुम बार बार उनकी वीकनेस को पॉइंट आउट करो और उनके माइंड में ये बात भर दो कि डिसीजन मेकिंग कितनी ज़्यादा खतरनाक है। अगर तुम ऐसा करोगे तो वो इंसान खुद से कोई भी डिसीजन लेने से डरने लग जाएगा और वो ये बिलीव करना स्टार्ट कर देगा कि अगर दूसरे लोग उसके लिए कोई भी डिसीजन लेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इसी के साथ माइंड कंट्रोल कंप्लीट हो जाता है। तो क्या तुम्हें इस चीज़ से कुछ याद आ रहा है? और फिर yuuichi कामिशिरो के पूछने पर बताता है, जो ओल्ड मेड हमने अभी खेला था, क्या तुम्हें नहीं लगता कि इस गेम के दौरान तुम्हारे लिए काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें हुई और उन सारी चीज़ों और मिरेकल के अलावा वहाँ पर एक इंसान था जिसने तुम्हारा ट्रस्ट 100% जीत लिया था तुम्हें उन गेम्स को जिताने में कंट्रीब्यूट करने के बाद, है ना? और उसके रिजल्ट में जब वो लास्ट बैटल स्टार्ट हुई और जब तुम रियल में पूरी तरीके से कॉर्नर हो चुके थे, तो तब तुम किसके डिसीजन पर बिलीव करोगे उस कार्ड को चूज करने के लिए?
और तभी कामिशिरो सोचता है, क्या ये सच में हो रहा है? हालांकि ये काफ़ी एक्सप्रेस कर रहा था कि ये कोकोरोगी पर कितना ज़्यादा ट्रस्ट करता है। क्या ये हो सकता है कि इसने कोकोरोगी को एक टूल की तरह यूज़ किया जिससे कि वो मेरे ऊपर ही माइंड कंट्रोल को सेटअप कर पाए? और इसी के साथ अपना ये शानदार एपिसोड का एंड हो जाता है। और अब गैम्बलिंग आर्क के एंड होने में सिर्फ 3 एपिसोड्स और बचे हैं और नेक्स्ट एपिसोड में एक और इंटेंस बैटल स्टार्ट होने वाली है। और अब इन 3 एपिसोड्स में तुम्हें वो स्पेशल मेथड देखने को मिलेगा जिसके बारे में मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे। तो अब वो टाइम आ गया है जब तुम शिबा yuuichi को अपने पीक पर देखोगे और ये आने वाले तीनों एपिसोड्स एक से बढ़कर एक होने वाले हैं। और इसी के साथ मैं तुम लोगों को एक छोटी सी अनाउंसमेंट देना चाहता हूँ। इन 3 एपिसोड्स के बाद हमारे सीज़न 3 का फर्स्ट पार्ट एंड हो जाएगा। तब तक हमारे इस चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाएं, क्योंकि उसी के बाद इस गेम का सेकंड पार्ट स्टार्ट होगा। तो मैं तुम लोगों से फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर तुम लोगों ने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दो यार, एटलीस्ट मेरी यूट्यूब जर्नी का फर्स्ट अचीवमेंट तो पूरा हो ही जाए। तो फिर इसी बात के साथ अब मैं इस वीडियो का एंड करता हूँ और फिर हम मिलते हैं अब नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए bye bye, thank you so much.